नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे भारत के जितने भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के या फिर आप कह सकते हैं B A B S C B com M M S C M com के जो छात्र हैं उनके एडमिशन को लेकर सबसे बड़ी और सबसे ज़रूरी अपडेट आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं, क्योंकि अब ये टाइम है सभी यूनिवर्सिटी सभी कॉलेजों के छात्रों का एडमिशन लेने का और एडमिशन से जुड़ी सारी जानकारी जानने का। आप सभी को मालूम है कि मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं हो ही चुकी हैं और सभी आप प्रमोट हो चुके हैं, तो प्रमोट वाले छात्र या फिर जिनकी परीक्षाएं हो चुकी हैं उनका रिजल्ट आता रहेगा। विदाउट आप लोग के रिजल्ट आए ही भी आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। ये गवर्नमेंट का फंडा है, यानी कि गवर्नमेंट ने ये नियम कानून लागू कर दिया है। तो इसी के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ एडमिशन की क्या प्रक्रिया कैसे है, किस यूनिवर्सिटी में कौन सी लास्ट डेट है और कब तक आप सभी एडमिशन करा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, भारत के जितने भी यूनिवर्सिटी है, जितने भी कॉलेज के जो छात्र देख रहे हैं, ये वीडियो देखिए और अपने दोस्तों तक शेयर भी करिएगा, क्योंकि अब आप लोग जल्द से जल्द अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज से कांटेक्ट करके अपना एडमिशन शुरू कर दीजिए। अब आपको इस वीडियो में हम भारत की कई यूनिवर्सिटी से जो बड़ी अपडेट आ निकल के आई एडमिशन को लेकर, वो हम आपको बताते हैं कि करके सभी यूनिवर्सिटी बताएंगे। बढ़ते हैं हम पहली यूनिवर्सिटी की ओर। सबसे पहली जो बड़ी यूनिवर्सिटी, जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वो College Admission लिखा है कि बी ए बी एस सी के लिए महामारी तेरह हज़ार सीटों पचास हज़ार से ज़्यादा आवेदन, यानी कि सीट सिर्फ तेरह हज़ार हैं और जो आवेदन हो गए वो पचास हज़ार से भी अधिक हो चुके हैं। तो इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं क्या है ये टोटल जानकारी समझते हैं। लिखा है कि पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के अंतर्गत बीएससी की तेरह हज़ार चार सौ साठ से अधिक सीटों में दाखिले के लिए सर्वाधिक पचास हज़ार आठ सौ पंद्रह से अधिक आवेदन आए हैं। वहीं ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन प्रथम वर्ष दा, वर्ष दाखिले के लिए पैंतालीस हज़ार एक सौ पच्चीस छात्रों ने कुल एक लाख बाईस एक लाख बाईस हज़ार नौ सौ नवासी आवेदन किए हैं। बता दें कि रविशंकर से समृद्ध एक सौ चालीस, एक सौ चौवालीस प्राइवेट और सरकारी कॉलेजों में प्रवेश के लिए प्रक्रिया चल रही है। विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए प्रथम चरण में ऑनलाइन पंजीयन की तिथि सत्रह अगस्त से बढ़ाकर चौबीस अगस्त कर दी गई। आप लोग ध्यान से समझिएगा, जो ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जाम के लिए, ठीक है, जो प्रवेश परीक्षा के लिए जो आप सभी के जो ऑनलाइन जो आप लोगों को रजिस्ट्रेशन कराना उसकी जो जो सत्रह अगस्त थी उसे बढ़ाकर चौबीस अगस्त कर दिया गया। तो अगर आपको जानकारी नहीं है तो उसको ध्यान दीजिए और जल्द से जल्द अपना एडमिशन या फिर अपना जो रजिस्ट्रेशन वो कराइए, जिससे आप लोग प्रवेश परीक्षा उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों के एडमिशन करा जाएंगे। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगली बड़ी यूनिवर्सिटी की ओर से जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। सबसे बड़ी अपडेट जो आ रही है कि भारत की टॉप यूनिवर्सिटी में से जो एक है दिल्ली यूनिवर्सिटी। इसमें मैं लगातार वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर दिया हूँ और जो भी इससे समृद्ध कॉलेज के छात्र हैं या फिर इसके छात्र हैं डी यू यूनिवर्सिटी यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी के, तो इसमें सबसे बड़ी अपडेट ये है कि डी यू में यूजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए अब तक तीन लाख से अधिक छात्रों ने कराया रजिस्ट्रेशन।
ठीक है, डे बाय डे बढ़ते ही जा रही हैं। ओके, इसमें लिखा दिल्ली विश्वविद्यालय ने 2 अगस्त को यूजी कोर्सेज के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू की, या अग, यह इकतीस अगस्त तक जारी रहेगी। यानी कि जो B A B S C B com के जो छात्र हैं, अगर उन्होंने प्रवेश परीक्षा के लिए अभी एडमिशन नहीं कराया है, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, ठीक है, तो वो इकतीस अगस्त तक करा लें, क्योंकि लास्ट जो डेट है वो इकतीस अगस्त है। ओके, तो बढ़ते हैं अब हम और अपडेट के बारे में पढ़ते हैं। लिखा आंकड़ों के अनुसार अब तक तीन लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ अट्ठावन उम्मीदवारों ने एडमिशन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराया, जिनमें से एक लाख पैंतालीस हज़ार ने फीस का भुगतान पूरा कर दिया है। सी बी एस ई से आवेदकों की अधिकतम संख्या एक लाख इक्कीस हज़ार सात सौ छियानबे है। इसके बाद I S I S C अड़तालीस सौ सत्रह हरियाणा, इतना आप टोटल यहाँ पर सारे प्रदेश के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिखा है। आवेदकों की सबसे कम संख्या हिमाचल प्रदेश बोर्ड से तीन सौ पैंतीस है। फीस का भुगतान करने वालों में पुरुष आवेदकों की संख्या पैंसठ हज़ार पाँच सौ सत्तावन और महिलाओं आवेदकों की संख्या बयासी हज़ार एक सौ पचपन आवेदकों की सबसे अधिक संख्या दिल्ली एन सी आर से बीस हज़ार तीन सौ अट्ठानबे, जबकि सबसे कम कटक और शिलांग से है, जिसमें से प्रत्येक जिसमें से प्रत्येक में दस आवेदन है। तो आप लोग ध्यान समझिएगा, इतना जोरों से एडमिशन हो रहे हैं यानी कि रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, तो आप लोग जल्द से जल्द ध्यान दीजिए। अब बढ़ते हैं और भी बड़ी अपडेट की ओर। इसमें लिखा है कि डी यू यानी कि जो B A B S C B com को जो छात्र हैं, B A B S C B com में प्रवेश के लिए पहला कट ऑफ वो अक्टूबर को हो सकता है जारी, यानी कि पहला जो कट ऑफ है, ठीक है, वो एक अक्टूबर को जारी हो सकता है, तो ध्यान रखिएगा आप लोग। दिल्ली विश्वविद्यालय के यूजी कोर्सेज में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन भरे जा रहे हैं, जिसके लिए आवेदन की आखिरी तारीख अगस्त इकतीस अगस्त है। आवेदन की प्रक्रिया खत्म होने के बाद यूजी के विभिन्न कोर्सेज में प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ऐसा ऐसा माना जा रहा है कि विश्वविद्यालय की तरफ से B B S C B com में प्रवेश के लिए पहली लिस्ट एक अक्टूबर को जारी कर दी जाएगी, तो ध्यान से समझिएगा, ठीक है। सबसे बड़ी अपडेट और कोड निकल के आ रही है, आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं राजस्थान से संबंधित जितने भी कॉलेज हैं, राजस्थान के जितने भी छात्र हैं, वो ध्यान दीजिए। इसमें लिखा है कोविड में माता पिता गंवाने वाले छात्रों को न्यूनतम मार्क्स पर मिलेगा कॉलेजों में एडमिशन, यानी कि जो भी जिन भी जिनके भी यानी छात्र जो थे राजस्थान के कॉलेज के या फिर उससे यूनिवर्सिटी के, तो उन अगर उन्होंने कोविड की वजह से यानी कि कोरोना की वजह से अगर उनके माता पिता का देहांत हुआ है तो उनको जो प्रवेश है, ठीक है, यानी कि उनका जो एडमिशन है वो न्यूनतम यानी कम से कम मार्क रहेंगे तब भी उन्हें एडमिशन मिल जाएगा। ये अनाउंसमेंट हुआ है सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी यानी कि टॉप यूनिवर्सिटी में से एक राजस्थान यूनिवर्सिटी की ओर से, ठीक है। अब बात करते हैं अगली जो सबसे बड़ी अपडेट आ रही है वो आ रही है इग्नू। आप सभी को मालूम है कि टॉप यूनिवर्सिटी में से एक है। इन्होंने कहा है कि इग्नू ने रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि बढ़ाई, अब इस तारीख तक कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन। सबसे बड़ी अपडेट आज ही की सारी लेटेस्ट अपडेटें हैं। यहाँ पर लिखा है कि आपको बता दें कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के विभिन्न विषयों में 200 से अधिक कोर्स संचालित किए जाते हैं। इन कोर्सेज में मास्टर डिग्री, स्नातक डिग्री, पीजी, डिप्लोमा और पीजी प्रमाण स्तर के कोर्स शामिल हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू ने जुलाई 2021 में सत्र स्नातक स्नातक और अन्य पाठ्यक्रमों में रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख एक बार फिर से बढ़ा दी है। अब इकतीस अगस्त तक री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इससे पहले रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि सोलह अगस्त थी, यानी अभी तक जो री रजिस्ट्रेशन करना था वो आप लोग सोलह अगस्त तक ही कर सकते थे, लेकिन अब वो बढ़ाकर इकतीस अगस्त तक कर दी गई है। इग्नू यूनिवर्सिटी की ओर से सबसे बड़ी अनाउंसमेंट की जा रही है, तो ध्यान समझिएगा जो भी इस यूनिवर्सिटी के या फिर इस समृद्ध कॉलेज के जो छात्र हैं, तो आप लोगों को ये रिमाइंड कराना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, इसलिए मैंने करा दिया। अब आप लोग ध्यान में रखिएगा सारी चीज़ें। और यस, बड़ी यूनिवर्सिटी से इतनी अपडेट आज के लिए मैं आप तक प्रोवाइड किया हूँ। अन्य यूनिवर्सिटी से जल्द भी इसी तरह की अपडेट आएंगे, हम आप तक प्रोवाइड करते रहेंगे। बस यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा। Telegram चैनल का लिंक नीचे है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।